हेलो फ्रेंड्स, मैं सौरभ और आप देख रहे हैं Taazaa News. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सरकार द्वारा Unlock 4.0 में जारी हुई कुछ guidelines के बारे में। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो अंत तक देखें। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने Unlock 4.0 के लिए गाइडलाइन जारी कर दी है। नई गाइडलाइन के तहत मेट्रो ट्रेनों को 7 सितंबर से चरणबद्ध तरीके से संचालित करने की अनुमति दी जाएगी। वहीं 21 सितंबर से 100 व्यक्तियों की अधिकतम सीमा के साथ सामाजिक, राजनीतिक और धार्मिक कार्यक्रमों की अनुमति होगी। हालांकि स्कूल, कॉलेज और अन्य शैक्षणिक संस्थानों 30 सितंबर तक बंद रहेंगे। इसके साथ ही 9वीं से 12वीं कक्षा तक के छात्रों के लिए कुछ छूट भी दी गई है। साथ ही मार्च महीने से बंद बार 1 सितंबर से पुनः खुल सकेंगे। आइए अब जानें Unlock 4.0 में क्या-क्या खुलेगा। Unlock 4.0 में 7 सितंबर से मेट्रो सेवाओं को शुरू करने की मंजूरी दे दी गई है। 21 सितंबर से सामाजिक, शैक्षणिक, खेल, मनोरंजन, सांस्कृतिक, धार्मिक, राजनैतिक कार्यक्रम में 100 लोगों को जाने के लिए अनुमति मिल चुकी है। इसके साथ ही लोगों को social distancing, mask, hand wash, thermal scanning का पूरा ख्याल रखना होगा। 21 सितंबर से ओपन एयर थिएटर को भी अनुमति मिल गई है। व्यक्तियों की अंतर्राज्य और सामानों की अंतर्राज्य गतिविधि पर कोई पाबंदी नहीं होगी। इस तरह की गतिविधियों के लिए किसी तरह की अलग अनुमति, मंजूरी, ई परमिट की ज़रूरत नहीं होगी। 21 सितंबर से 50% टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ के लिए स्कूल खोलने की भी इजाज़त मिल गई है। Unlock 4.0 में 21 सितंबर से टीचर्स की सलाह लेने के लिए 9वीं से 12वीं तक के छात्र वॉलेंटियर बेसिस पर स्कूल जा सकेंगे। 21 सितंबर से टेक्निकल और प्रोफेशनल प्रोग्राम्स जिसमें लैब या प्रैक्टिकल की ज़रूरत है, ऐसे पोस्ट ग्रेजुएशन के स्टूडेंट और पीएचडी के स्टूडेंट के लिए उच्च शिक्षा संस्थान खोले जा सकेंगे। वहीं कुछ जगहें अभी भी बंद रहेंगी, जैसे कंटेनमेंट जोन में 30 सितंबर 2020 तक लॉकडाउन की पाबंदियों में किसी भी तरह की ढील नहीं दी जाएगी। सिनेमा हॉल, Entertainment पार्क अभी रहेंगे बंद। स्विमिंग पूल जैसी जगहें भी बंद रहेंगी। स्कूल, कॉलेज और अन्य शैक्षणिक संस्थान 30 सितंबर तक बंद रहेंगे। अंत में हम आपको बता दें कि 30 सितंबर तक लॉकडाउन सख्ती के साथ लागू रहेगा। गृह मंत्रालय ने कहा कि 65 साल से अधिक व्यक्तियों, गंभीर बीमारियों से ग्रस्त लोगों, गर्भवती महिलाओं और 10 साल से कम उम्र के बच्चों को आवश्यक ज़रूरतों को पूरा करने और स्वास्थ्य उद्देश्यों को छोड़कर घरों में ही रहने की सलाह दी जाती है। इसी तरह के कोरोना काल से संबंधित नई अपडेट से जुड़े रहने के लिए हमारे Taazaa News चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।